नमस्कार आप देख रही हैं वन इंडिया मैं हूँ प्रशान शर्मा बैंगलूरू में आयूजित आई पिल मेगा आक्षन में बड़े बड़े खिलारी जहां अनसोल्ड रहे हैं वही भारत के युवा और अंडर 19 टीम के खिलारियों पर जम कर धनवर्शा हुई है आपको बता दे कि भारत की अंडर 19 विजेता टीम में से कुछ खिलारियों का नाम मेगा आक्षन में शॉट लिस्ट किया गया था जिन में से कई खिलारी माला माल हुए तो कई तो करोड पती भी बने आपको बता दे कि ये गिंती अंडर 19 विजेता कप्तान यश्ध धूल से शुरू हुई जिन्हें 50 लाख रुपे दे कर दिल्ली ने अपनी टीम का हिस्सा बनाया वही राज बावा इस सूची में सबसे महंगे अंडर 19 टीम के खिलारी बने जिन पर पंजाब किंग्स ने दू करोड की बरसात की आपको बता दे कि अंडर 19 टीम के खिलारीों का बेस प्राइज इस साल उक्षन में 20 लाख रुपे रखा गया था जहां आल राउंडर राज बावा और राज वर्धन हंगर गेकर करोड पती बने आपको बता दे कि राज वर्धन को चिन्ने सुपर किंग्स ने एक दश्मलव 5 करोड रुपे दे कर अपनी टीम का हिस्सा बनाया बता दे कि राज बावा ने अंडर 19 विश्व कप में 5 विकेट अपने नाम करते हुए भारत को फाइनल जीतने में मदद की तो वही राज वर्धन ने भी अंडर 19 विश्व कप में भारत को विजेता बनाने में एहम भूमिका निभाई थी यानि कि कहना गलत नहीं होगा कि इस साल IPL फ्रेंचाईज किसी भी युवा खिलारी जिन्होंने हाल ही में शांदार प्रदर्शन करके दिखाया है उन्हें करोड़ पती बनाने में कोई कसर नहीं छूड रही है अब देखना होगा कि आगे चलकर कितने और अंडर 19 खिलारी करोड़ पती बनते हैं बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ